नमस्कार, NAGPUR HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं NAGPUR की विविध हलचल पर।
डेढ़ साल से अधिक समय के बाद गुरुवार को NAGPUR के मनपा क्षेत्राधिकार के अंतर्गत प्राथमिक विद्यालयों में बच्चों की किलकारियां गूंज उठी। कोरोना के कारण बने हालात के बाद मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी द्वारा जारी आदेश के अनुसार पहली बार NAGPUR मनपा क्षेत्र में पहली से सातवीं तक की कक्षाएं गुरुवार से शुरू हुई। इस अवसर पर मनपा शिक्षा समिति के अध्यक्ष प्रोफेसर दिलीप दिवे, खेल समिति के अध्यक्ष प्रमोद तभाने और शिक्षा अधिकारी प्रीति मिथी कोटकर ने मनपा के विवेकानंद नगर हिंदी उच्च प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय में पहुंचकर पहले दिन छात्रों का स्वागत किया। विवेकानंद नगर हिंदी उच्च प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय की प्रधान अध्यापिका प्रेमलता यादव, प्रधान अध्यापक नितिन भोले, नूतन चोपड़े, जयश्री चिकने, दुर्गा धोटे, सरोज लाड़े, सुमिति परिहार, सपना तुलजानी, किरण लाला, चंद्रभगा हनवटे आदि उपस्थित थे। शुरू हुए सभी स्कूलों का पहला दिन उत्साह के साथ मनाया गया। कोरोना निवारक उपायों पर विशेष ध्यान देते हुए छात्रों का स्कूल में स्वागत किया गया। विवेकानंद नगर हिंदी उच्च प्राथमिक एवं माध्यमिक विद्यालय सहित सभी विद्यालयों में छात्रों की थर्मल स्क्रीनिंग की गई। छात्रों को मास्क पहनने और सामाजिक दूरी के नियम का पालन करने के लिए प्रेरित किया गया। NAGPUR में कला संस्कृति का विकास हो और स्थानीय कलाकारों को विख्यात कलाकारों के साथ मंच मिले, उस उद्देश्य से NAGPUR में हर साल खासदार सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया जाता है। इस वर्ष इस महोत्सव की शुरुआत आज से हो रही है। इस महोत्सव के सिलसिले में प्रख्यात गायक सुखविंदर सिंह गुरुवार को NAGPUR पहुंचे, जहां प्रेस क्लब में मीट द प्रेस इवेंट को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि मुझे NAGPUR शहर और NAGPUR के लोग पहले से ही बहुत अच्छे लगते हैं। NAGPUR शहर उन चुनिंदा जगहों में से एक है जहां मैं अक्सर आता जाता रहता हूं। NAGPUR मेरे पसंदीदा शहरों में से एक है। खासदार सांस्कृतिक महोत्सव के शुभारंभ अवसर पर गीत गाने के लिए मैं काफी उत्साहित हूँ। उल्लेखनीय है कि शहर में खासदार सांस्कृतिक महोत्सव आज से लेकर 26 दिसंबर तक चलेगा। उद्घाटन के अवसर पर केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की विशेष उपस्थिति रहेगी। सिने स्टार संजय दत्त भी सांस्कृतिक महोत्सव का उद्घाटन करेंगे। इस आयोजन का उद्देश्य उन प्रतिभाओं को एक मंच प्रदान करना है जिन्हें पहचान की आवश्यकता है। इस महोत्सव के माध्यम से स्थानीय प्रतिभाओं को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले और शहर अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे के आदेशानुसार तथा विधायक अभिजीत वंजारी के मार्गदर्शन में ब्लॉक अध्यक्ष ज्ञानेश्वर ठाकरे और अल्पसंख्यक सेल के अध्यक्ष इरशाद अली की प्रमुख उपस्थिति में बांग्लादेश युद्ध में शहीद वीर जवान और भारत के प्रथम सीडीएस जनरल विपिन रावत और उनके दिवंगत साथियों को श्रद्धांजलि दी गई। यह कार्यक्रम लालगंज बारईपुरा चौक में हुआ। कार्यक्रम में देशमुख गुरुजी, कदम गुरुजी, चंदाभाऊ राउत, रामचंद्र जी दंडारे, केशव अवतार, कुंदाताई हरडे, अर्चना सिडाम, सुनीता कोचे, सुरेंद्र मेश्राम, धनराज कांबले, अनिल बारापात्रे, मोहित वसवानी, बदामीलाल जैन, धनराज रामटेकर, तेजराम कुरपड़े, दुर्गेश प्रधान, राजू बाग, राष्ट्रपाल गजबीर, राजेश खानोरकर, गजानन देशकर, आकाश मेनकुंद्रे, मनीष ठाकरे, सुरेश मेनकुदरे, कमलाकर माकोड़े, लक्ष्मण मोटघरे, मृत्यु तोटे, नंदकिशोर कोचे, विक्की ठाकरे, मारुतराव निनावे, दिलीप निचंद, प्रकाश हटवार, अशोक अतकर, सुनील क्षीरसागर, कैलाश पोटे, हेमंत मानकर, सुरेश डोंगरे, शुभम चौधरी, मिथुन ठाकरे, वीर थोटे आदि की उपस्थिति रही। सरकार व परिवहन आयुक्त की अनुमति न लेते हुए एसटी बस स्टैंड का आरक्षण होते हुए उनकी अनदेखी करते हुए दवाखाना, होटल, जिम, वैवाहिक समारोह हॉल का निर्माण कार्य ट्रांसपोर्ट प्लाजा परिसर में किया गया। इस प्रकार ट्रांसपोर्ट प्लाजा के नाम पर बड़े पैमाने पर व्यवसायीकरण करने के कार्य NAGPUR सुधार प्रन्यास अधिकारियों की मिली भगत से होने का आरोप विधायक कृष्णा खोपड़े ने लगाया। नगर विकास विभाग महाराष्ट्र सरकार की ओर से 15 दिसंबर को NAGPUR सुधार प्रन्यास के सभापति को पत्र भेजकर तत्काल कार्रवाई करते हुए संबंधित रिपोर्ट शासन के समक्ष प्रस्तुत करने के निर्देश दिए गए। इससे पूर्व भी 22 फरवरी, 29 जून, 1 सितंबर, 22 सितंबर, 20 अक्टूबर को करीब छह बार राज्य सरकार ने NAGPUR सुधार प्रन्यास के सभापति को पत्र भेजा। कुछ दिनों पूर्व NAGPUR सुधार प्रन्यास में हुई बैठक में सभापति ने भी तत्काल कार्रवाई के आदेश दिए थे। इसके बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हुई। इसे पूरे मामले में NAGPUR सुधार प्रन्यास के अधिकारियों की लिप्तता होने का आरोप खोपड़े ने लगाया। जगनाड़े चौक परिसर में बने ट्रांसपोर्ट प्लाजा का बड़े पैमाने पर व्यवसायीकरण हुआ है और इसके लिए NAGPUR सुधार प्रन्यास के अधिकारी व पदाधिकारी के जिम्मेदार होने का आरोप लगाते हुए विधायक खोपड़े ने लगाया है। मेट्रोमैन के नाम से मशहूर डॉक्टर ई श्रीधरन को वनराई फाउंडेशन की ओर से डॉक्टर मोहन धारिया राष्ट्र निर्माण पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। यह पुरस्कार गुरुवार को पुन्नानी केरल में प्रदान किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत सचिव नीलेश खांडेकर के स्वागत भाषण से हुई। उन्होंने डॉक्टर मोहन धारिया और वनराई फाउंडेशन के अध्यक्ष गिरीश गांधी के कार्यों की जानकारी दी। वनराई फाउंडेशन पिछले 40 वर्षों से पर्यावरण संरक्षण, वृक्षारोपण, मिट्टी और जल संरक्षण, एकीकृत ग्रामीण विकास के क्षेत्र में काम कर रहा है। 2014 से डॉक्टर मोहन धारिया राष्ट्र निर्माण पुरस्कार दिया जा रहा है। पुन्नानी के विधायक पी नंदकुमार ने पुरस्कार प्रदान किया, जबकि वनराई फाउंडेशन के कार्यकारी अध्यक्ष समीर सराफ, वनराई फाउंडेशन के सचिव नीलेश खांडेकर, वनराई ट्रस्ट के अमित वाडेकर के हाथों 1 लाख रुपए का चेक, शाल व श्रीफल प्रदान किया गया।
संस्कारित राष्ट्र निर्माण करने हेतु वहां के निवासियों का चरित्र निर्माण बेहद जरूरी है। चरित्र निर्माण के संस्कार बाल्यावस्था से ही आना चाहिए। बच्चा संस्कार और धर्म की परंपरा के अनुसार बड़ा होगा तो उसका चरित्र अच्छा होगा। राष्ट्र निर्माण में वह बच्चा अहम भूमिका निभा सकेगा। इस आशय के विचार विधायक गिरीश व्यास ने श्री हरि सत्संग समिति के प्रशिक्षण केंद्र में भाषण देते हुए व्यक्त किए। राष्ट्रीय चरित्र विषय पर गिरीश व्यास ने बौद्धिक नैतिकता को मार्मिक ढंग से समझाया। उनका वक्तव्य था कि शिक्षा के साथ साथ अच्छे संस्कार और चरित्र निर्माण की राष्ट्र निर्माण में अहम भूमिका होती है। मानव जीवन में चरित्र निर्माण कितना आवश्यक है, इस बात को बयान नहीं किया जा सकता। बात को समझाते हुए उन्होंने आगे प्रकाश डालते हुए कहा कि संस्कार शिक्षा ग्रहण करने की कोई उम्र नहीं होती। बाल्यावस्था से वेद वेदांत शिक्षा कई बच्चे विद्यालय में पढ़कर भागवत गीता, रामायण के श्लोक का उच्चारण करते हैं। स्वामी विवेकानंद एक छोटे बच्चे नरेंद्र से कैसे महान बने? छत्रपति शिवाजी महाराज ने मात्र तेरह वर्ष की आयु में माता जीजाबाई के संस्कार पाकर मुगलों से लोहा लेकर हिंदू राष्ट्र की स्थापना की। यह सभी उदाहरण बाल्यावस्था में चरित्र निर्माण के महत्व को दर्शाते हैं। देश के प्रत्येक प्रदेश में बिजली बचत को प्रोत्साहित करने के साथ साथ ऊर्जा बचत हेतु प्रभावी जन जागृति के लिए केंद्र सरकार की पहल से हाल ही में प्रथम राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया गया। संपूर्ण भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जा रहा है। मध्य रेलवे NAGPUR मंडल के विद्युत सामान्य विभाग द्वारा दिसंबर के दरमियान ऊर्जा संरक्षण सप्ताह उत्साहपूर्वक मनाया गया। ऊर्जा संरक्षण सप्ताह के दौरान यात्रियों और कर्मचारियों में ऊर्जा बचत हेतु जागृति पैदा करने के लिए विभिन्न डिपो और स्टेशनों पर बैनर, स्टिकर और पोस्टर लगाए गए। इसी प्रकार विविध डिपो में चर्चा सत्र का आयोजन भी किया गया। Association for research and training in basic science education NAGPUR महानगर पालिका द्वारा तथा विज्ञान प्रसार भारत सरकार संयुक्त रूप से आयोजित अपूर्व विज्ञान मेले के दूसरे दिन पर विद्यार्थियों की भीड़ उमड़ी। नॉर्थ अंबाझरी रोड स्थित राष्ट्रभाषा भवन के प्रांगण में आयोजित इस विज्ञान मेले में अभिभावक भी बच्चों के साथ विज्ञान के प्रयोगों की सहज प्रस्तुति का लाभ उठाते रहे। एकलव्य प्रकाशन भोपाल द्वारा विशेष रूप से विज्ञान मेले के लिए किताबें उपलब्ध करवाई गई। यहाँ ज्यादातर किताबें विज्ञान की गतिविधियों एवं अवधारणाओं पर आधारित है। चार्ट्स, मॉड्यूल्स के माध्यम से तीसरी से दसवीं कक्षा के विद्यार्थियों में विज्ञान को सरल व लोकप्रिय तरीके से समझाना ही इस पहल का मुख्य उद्देश्य है।
आसानी से समझ में आने वाले मॉड्यूल्स में शारीरिक संरचना, त्वचा, कोशिकाओं का वितरण आदि विषयों पर प्रकाश डाला गया। छोटे बच्चों के लिए पिक्चर स्टोरी की किताबें भी उपलब्ध करवाई गई। हिंदी व अंग्रेजी दोनों भाषाओं में कई विज्ञान संबंधित किताबें उपलब्ध हैं। माथा पच्ची सेट के अंतर्गत नौ किताबें हैं, जो बच्चों के साथ बड़ों को भी माथा पच्ची करने पर मजबूर कर देती है। इन्हें स्कूलों में भी खाली समय में बच्चों को खेल खेल में सीखने के मद्देनजर दिया जा सकता है। भारतीय जीवन बीमा निगम की प्रमुख संगठन Nagpur divisional LIC employees union ने बैंक कर्मचारियों की दो दिवसीय हड़ताल को समर्थन देते हुए जीवन बीमा मुख्यालय के सामने जोरदार प्रदर्शन किया। सभा को संबोधित करते हुए अखिल भारतीय जीवन बीमा कर्मचारी एसोसिएशन के उपाध्यक्ष अनिल ढोकपांडे ने केंद्र सरकार की आर्थिक व मजदूर विरोधी नीतियों की जमकर आलोचना की। इस अवसर पर NAGPUR मंडल संगठन के महासचिव वाई आर राव उपस्थित थे। सभा में बीमा कर्मी भारी संख्या में उपस्थित हुए। सफलता हेतु शिवा निमजे, अभय पाटने, विवेक जोशी, नरेश अड़चुले, अभय पांडे, हीना जीपकाटे, संदीप लातुरकर, ओंकार येवलेकर आदि बीमा कर्मियों ने सहयोग दिया। हाल ही में गोलीबार गांजा खेत व्यापारी संघ की नई कार्यकारिणी का गठन किया गया। इसमें संस्थापक अध्यक्ष अनिल अहिरकर, अध्यक्ष महेश श्रीवास, उपाध्यक्ष सुनील अकवानी, महासचिव स्वप्निल अहिरकर, सचिव सुरेश बुधवानी, सचिव जगदीश गेहानी, कोषाध्यक्ष मिलिंद मानापुरे, कार्यकारिणी सदस्य विनोद वाट, मुरलीधर गोलानी, आशीष सेपुरिया, सुनील गुलाटी, पूर्व अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा, पूर्व अध्यक्ष अनीस खान को शामिल किया गया। नवोदय बिजनेस एसोसिएशन NAGPUR के अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा व पदाधिकारियों की ओर से इस नवनिर्वाचित कार्यकारिणी का सत्कार समारोह महाराष्ट्र प्रदेश राष्ट्रवादी कांग्रेस के महासचिव, NAGPUR महानगर पालिका की पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वरिष्ठ नगर सेविका आभा पांडे की प्रमुख उपस्थिति में किया गया। प्रमुख अतिथि आभा पांडे ने अपने संबोधन में व्यापारी समुदाय को हर संभव मदद करने का भरोसा दिलाया। उन्होंने सभी पदाधिकारियों को अपनी ओर से बधाई व शुभकामनाएं दी। संचालन एवं आभार प्रदर्शन अनिल जैन ने किया। इस अवसर पर दर्शन सोमकुंवर, अमोल वेद खनूजा, बलराम ककवानी, सपना तलरेजा, किशोर राठौड़, अलीम धरती, लक्ष्मण पेंधारी, राजेश अरोरा, रमेश शाहू, हेमंत शाहू, अशोक बंग, जैन, प्रवीण जिजोतिया, मदनलाल ककवानी, श्री रंग ज्वेलर्स, अभय कोठारी, गोपाल मुल्तानी, नरेश पौनीकर, विष्णु पुरबवानी, देवेंद्र शाहू आदि उपस्थित थे।
शिव अल्पसंख्यक सेना महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष महबूब भाई के आदेशानुसार तथा अनीस चमड़िया प्रतीक बहुगुणा के मार्गदर्शन में विदर्भ संपर्क प्रमुख संतोष ठाकुर और विनोद कल्याणी के नेतृत्व में सदर पुलिस थाने के थानेदार विनोद चौधरी को सैनिटाइजर मशीन और सैनिटाइजर कैन कोरोना वायरस और उसके ओमाइक्रॉन जैसे वेरिएंट से बचने के लिए प्रदान किया गया। इस अवसर पर मुख्य रूप से जिला प्रमुख जिशान काजी, बंटी पटेल, साहिल खान, प्रशांत गोलछा, बंटी उइके आदि उपस्थित थे। सेजल एंटरटेनमेंट द्वारा आज शाम छह बजे साइंटिफिक हॉल लक्ष्मी नगर में संगीत कार्यक्रम कारवा का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम में नितिन झाड़े का विशेष सहकार्य रहेगा और इसमें योगेश आसरे, सेजल बोरकर, अदिति शिरसवान नए और पुराने गीतों पर प्रस्तुति देंगे। इस कार्यक्रम का सूत्र संचालन अमोल शेंडे करेंगे। इस कार्यक्रम की संकल्पना और आयोजन संजय बोरक कर रहे हैं। प्रवेश निःशुल्क रहेगा। आयोजकों ने बड़ी संख्या में श्रोताओं से उपस्थित होकर गायकों का उत्साह बढ़ाने की अपील की। राज्य में पिछले कई दिनों से एसटी कर्मचारियों की हड़ताल जारी है। इसी कारण पूरे राज्य के गांवों और शहरों की परिवहन व्यवस्था चरमरा गई है। रेलवे की अधिकांश पैसेंजर ट्रेनें बंद होने से और एसटी की हड़ताल लंबे समय तक जारी रहने से गांव के स्कूली छात्र, किसान, छोटे व्यापारी तथा नौकरी पेशा लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। लोगों का गांव से संपर्क टूटा हुआ है और प्रवासियों की भी आर्थिक लूट हो रही है तथा उनकी सुरक्षा भी खतरे में पड़ गई है। NAGPUR महानगर पालिका पहले से ही कामठी, कोराडी, कलमेश्वर तक बस सेवा दे रही है। अब इसका विस्तार कर स्टार बस को वर्धा, काटोल, रामटेक, सावनेर, उमरेड, भंडारा तक चलाना चाहिए। इससे मनपा की आय में भी वृद्धि होगी और प्रवासियों को लाभ भी मिलेगा। यह मांग करते हुए कांग्रेस विचार जनजागृति अभियान की ओर से मनपा स्टार बस के प्रशासकीय अधिकारी रविंद्र पागे को ज्ञापन सौंपा गया। इसी तरह का ज्ञापन राज्य के परिवहन मंत्री को भेजकर पूरे राज्य की महानगर पालिकाओं को शहर के बाहर 60 किलोमीटर तक सिटी बस चलाने का निर्देश देने की मांग की गई। इस अवसर पर पूर्व पार्षद तनवीर अहमद, एडवोकेट अशोक यावले आदि उपस्थित थे। मन में लगन और साहस हो तो किसी भी क्षेत्र में प्रगति संभव है। नौकरी तलाशने वाले की बजाय नौकरी देने वाले बने। इस आशय के विचार आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर जिलाधिकारी कार्यालय में नए उद्यमियों के लिए आयोजित कार्यशाला को संबोधित करते हुए जिला कलेक्टर आर विमला ने व्यक्त किए। उन्होंने कहा कि आजादी के अमृत महोत्सव के अवसर पर उद्यमी महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए सरकारी संस्थाएं एवं बैंक आगे आए हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना के प्रकोप के दौरान भी उन्होंने लगन और साहस के साथ कई उद्योगों में कदम रखा है और मुश्किलों का सामना कर उद्योग में अपनी पहचान भी बनाई है। कार्यक्रम में जिला उद्योग केंद्र के महाप्रबंधक S S Mudalwar, bank of India के प्रबंधक मोहन गेडाम, जिला उद्योग केंद्र प्रबंधक भुवनेश्वर शिवनकर, यूनियन बैंक प्रबंधक गोंडाने, जिला खादी ग्रामोद्योग अधिकारी वानखेड़े मौजूद थे। कलेक्टर ने कहा कि आत्मनिर्भर उद्यमियों ने कई बेरोजगार लोगों को रोजगार खोजने में मदद की है। उन्होंने साबित कर दिया है कि लघु उद्योगों की मदद से महिलाएं प्रगति कर सकती हैं। उन्होंने कहा, वहां उपस्थित तमाम उद्यमियों में एक से एक युवा महिला उद्यमी रमा जानी के उद्योग और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में कार्यों की सराहना भी की। महाराष्ट्र सरकार के प्रयासों से बैलगाड़ी दौड़ को आखिरकार अनुमति मिल ही गई। बैलगाड़ी दौड़ प्रेमियों को सुप्रीम कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। महाराष्ट्र में बैलगाड़ी दौड़ फिर से शुरू करने के लिए राज्य के पशुपालन, दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार द्वारा बैलगाड़ी प्रेमियों से किया गया वादा पूरा हो गया है। उन्होंने यह अनुमति मिलने पर अपनी प्रतिक्रिया में कहा कि मैं इस फैसले से संतुष्ट और खुश हूँ। मंत्री केदार ने कहा कि महाराष्ट्र में पिछले चार साल से बैलगाड़ी दौड़ की प्रतियोगिताएं बंद हैं। अदालत में किसानों का बचाव करते हुए सरकार ने बैलगाड़ी दौड़ प्रेमियों को आश्वस्त किया। उन्हें खुशी है कि राज्य में बैलगाड़ी दौड़ किसानों के लिए एक महत्वपूर्ण विषय बन गया था। उन्होंने कहा कि इस फैसले से उन्हें आर्थिक रूप से मदद भी मिलेगी, क्योंकि ग्रामीण अर्थव्यवस्था दरअसल बैलों पर ही अधिक निर्भर है। बैलगाड़ी दौड़ के बारे में गुरुवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। महाराष्ट्र सरकार की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता मुकुल रोहतगी एवं अधिवक्ता सचिन पाटिल ने तर्क दिया। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश ने सभी पक्षों के तर्क सुने और अंत में राज्य सरकार के पक्ष में फैसला सुनाया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण NAGPUR महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इस तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college, doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल, पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है। NAGPUR महानगर पालिका उपद्रव खोजी दल ने गुरुवार को दो प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और बीस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने 35 प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। इस तरह टीमों ने 10 जोन में इक्यावन पतंग के दुकानों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्ण बी के निर्देशानुसार तथा एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने यह कार्रवाई की।
NAGPUR महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बगैर मास्क के घूमने वाले पाँच गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और उनमें से प्रत्येक से पाँच सौ रुपए के अनुसार ढाई हजार रुपए का जुर्माना वसूला। पिछले कुछ महीनों में मनपा की टीमों ने बयालीस हजार तीन सौ तीस नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की और अब तक एक करोड़ पचानवे लाख रुपए से अधिक राशि का जुर्माना भी वसूला है। शहर में मामले कम जरूर हुए हैं, लेकिन कोरोना वायरस से संक्रमण का खतरा अब भी टला नहीं है। अब भी अनेक जगहों पर लोग सामाजिक दूरी बनाए रखने और मास्क पहनने जैसे नियमों की धज्जियाँ उड़ाते नजर आ रहे हैं। इसके चलते उपद्रव खोजी दल द्वारा इस प्रकार के गैर जिम्मेदार नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है। ऐसी हरकतों से वो खुद के तथा खुद के परिजनों के स्वास्थ्य के साथ-साथ समाज और शहर के लोगों के स्वास्थ्य को भी खतरे में डाल रहे हैं। गुरुवार को मनपा के उपद्रव खोजी दल ने गांधीबाग जोन के अंतर्गत तीन और मंगलवारी जोन के अंतर्गत दो नागरिकों के खिलाफ कार्रवाई की है। बकाया संपत्ति कर न भरने वालों के खिलाफ NAGPUR महानगर पालिका ने कठोर कार्रवाई शुरू कर दी है। बुधवार को आशीनगर जोन के अंतर्गत पंद्रह मकान और प्लाट मालिकों पर कड़ी कार्रवाई की गई। इसके बाद गुरुवार को भी इसी जोन में अठारह अन्य मामलों में मकान मालिकों के खिलाफ वारंट जारी करते हुए कार्रवाई की गई। इन तमाम मकान मालिकों के घर और खुले प्लॉट जब्त किए जा चुके हैं। आशीनगर जोन में इस तरह पिछले दो दिनों में कुल तैंतीस घर और प्लॉट मालिकों पर कार्रवाई करते हुए उनकी संपत्ति जब्त कर ली गई है। मनपा प्रशासन ने बकाया संपत्ति कर वाले मामलों में तमाम मकान और प्लॉट मालिकों को चेतावनी दी है कि यदि वो बकाया राशि पंद्रह दिनों में नहीं भरते तो इन तमाम संपत्तियों की नीलामी मनपा प्रशासन द्वारा की जाएगी। आशीनगर जोन के सहायक आयुक्त अभिजीत बाविस्कर के नेतृत्व में और सहायक अधीक्षक अनिल करहाड़े के मार्गदर्शन में निरीक्षक मनोज नाइकवाड़े, प्रदीप बागड़े, अजय पाटिल, सचिन श्रीरामे, स्वप्निल वाघमारे ने तमाम प्लॉट और मकानों को जब्त करने की कार्रवाई की। ट्रैफिक पुलिस ने मोटर वाहन अधिनियम के विभिन्न धाराओं के तहत कुल मिलाकर दो हजार चार सौ बासठ वाहन चालकों पर कार्रवाई की और उनमें कुल मिलाकर दो लाख सत्ताईस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। इस तरह मुंबई शराब बंदी अधिनियम के अंतर्गत आठ मामलों में आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे बाईस हजार रुपए का सामान जब्त किया गया। इसके अलावा जुआ अधिनियम के अंतर्गत सात मामलों में आठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया और उनसे चौसठ हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। उपरोक्त सभी ऑपरेशन संयुक्त रूप से NAGPUR सिटी पुलिस द्वारा किए गए थे। ट्रैफिक विभाग ने यह आह्वान किया कि नागरिक वाहन चलाते समय वाहन से संबंधित सभी दस्तावेज अपने पास रखें।
तो NAGPUR HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।